सब्सक्राइब कीजिए RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP PACHKODIA YouTube channel को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल ऐप भी।
हेलो डियर स्टूडेंट्स, जय हिंद, जय राजधानी। मैं ajay ji yadav स्वागत करता हूं आप सभी का RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। आज हम बात करेंगे रेड हैरी कैटरपिलर की, जो हमारे Polyphagous Pest की कैटेगरी की, जिनकी बात करते हैं उनकी मैं स्टार्ट करूंगा आज। जो सबसे पहला जो आज का हमारा टाइटल है वो है Polyphagous Pest. इट मीन्स कि Polyphagous Pest क्या है। उससे पहले मैं सभी बच्चों को मेरा नमस्कार, गुड आफ्टरनून। अंजलि मीणा जी, चंचल गुप्ता, सुरेश सैनी जी, सभी बच्चों को जय राजधानी, जय गुड आफ्टरनून। आफ्टर that आज मैं स्टार्ट करने वाला हूं आपके साथ Polyphagous Pest. जो सबसे पहले जो Polyphagous Pest के बारे में बात होगी, जैसा कि हमारे लोगों की स्ट्रीम में आप लोगों ने देख चुका होगी कि जो आज की बात है वो क्या है हमारा रेड हैरी कैटरपिलर। तो सबसे पहले मैं बात करता हूं Polyphagous Pest, then red hairy caterpillar की स्टार्ट करेंगे कि पोल-, पॉलीफेगस का मीनिंग क्या होता है। उसके बाद तो Polyphagous Pest की एक्चुअली मैं बात करता हूं तो पॉलीफेगस क्या, क्या है। गुड आफ्टरनून सभी को, प्रवीण यादव, रमेश चौधरी जी, विनोद कुमार कांटवा, विजय कुमार कांटवा जी, तो सभी को गुड आफ्टरनून, जय राजधानी। अब मैं आज स्टार्ट करता हूं जय राजधानी सभी को, मेरे सभी को मेरा नमस्कार, सभी को प्रणाम। सर मेरा नाम लो श्यामू वर्मा जी, आपका नाम भी लिया जाएगा। जय राजधानी किरण यादव, नाम तो क्या आप कहो जो ले लें, नाम में क्या रखा है भाई। चलो Polyphagous Pest की मैं बात करता हूं कि Polyphagous Pest क्या चीज़ है एक्चुअली, कि Polyphagous Pest हम किन को मानते हैं। बेसिकली हमें दो तीन टाइप से पेस्ट होते हैं कि मोनोफेगस होते हैं, ओलिगोफेगस होते हैं, पॉलीफेगस। तो मोनोफेगस होते हैं जो सिंगल, यदि एक सिंगल स्पीसीज को अफेक्ट करते हैं, अगर एक सिंगल स्पीसीज को अफेक्ट करते हैं तो वो मोनोफेगस पेस्ट होते हैं। जो टू और थ्री स्पीसीज को, मतलब मोर देन टू स्पीसीज को, ओनली मोर देन टू स्पीसीज को अफेक्ट करते हैं बट जीनस को सिंगल को अफेक्ट करते हैं, वो ओलिगोफेगस में आते हैं। और जो मोर देन टू जीनस को अफेक्ट करते हैं वो पॉलीफेगस में आते हैं। तो बेसिकली पॉलीफेगस क्या चीज़ होती है जो मोर देन टू जीनस को अफेक्ट करते हो। तो इट मीन्स जीनस तो समझते हैं ना, कि जैसे मैं अभी नाम लेके बताऊं कि सपोज that groundnut की बात करते हैं, तो ग्राउंडनट में क्या है कि जो उसका फर्स्ट नाम है वो क्या है उसका जीनस है, और जो अनदर नेम है वो क्या है उसकी स्पीसीज। जैसे अभी इसी हम इसकी मान लेते हैं होलोट्रेकिया कॉन्सेंग्यूना, व्हाइट ग्रब होती है, तो ये एक इंसेक्ट है। तो ये फर्स्ट नाम वो है क्या है जीनस, और अनदर नाम क्या है स्पीसीज। यदि दो एक ही जीनस को अफेक्ट करते हैं वो मोनोफेगस होते हैं, और एक से ज्यादा जीनस को अफेक्ट करते हैं वो कौन से होते हैं ओलिगोफेगस। और यदि दो से ज्यादा जीनस को अफेक्ट करते हैं वो क्या होते हैं पॉलीफेगस। तो जय राजधानी, नीतू बुरिया, गुड आफ्टरनून सभी का मेरा नमस्कार। अब मैं देखो पॉलीफेगस की बात कर ली कि पॉलीफेगस क्या चीज़ होती है कि जो दो या दो से ज़्यादा जीनस को अफेक्ट करते हो, कैसे इंसेक्ट जो दो या दो से ज़्यादा जीनस को अफेक्ट करते हो वो पॉलीफेगस की कैटेगरी के अंदर आते हैं। और जो फर्स्ट वन इंसेक्ट है वो है हमारा रेड हैरी कैटरपिलर। तो रेड हैरी कैटरपिलर की यदि मैं बात करूं तो इसका दूसरा क्या नाम है, रेड हैरी कैटरपिलर को किस नाम से जाना जाता है? Red hairy caterpillar is also known as Katra. सभी बच्चों को पता है क्या है, कातरा। क्या बोलते हैं भाई इसको? कातरा। जो लोकल लैंग्वेज में गांव में बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं, इसको कातरा। तो रेड हैरी कैटरपिलर क्या चीज है, कातरा। तो अगर इसमें साइंटिफिक नेम की बात करूं तो आई थिंक सभी बच्चों को पता होगा कि इसका साइंटिफिक नेम या क्या नाम है इसका, जूलॉजिकल नेम। तो साइंटिफिक नेम क्या है इसका, बिल्कुल कातरा बोलते हैं इसको। तो रेड हैरी कैटरपिलर के साइंटिफिक नेम की यदि बात की जाए तो what is the scientific name of red hairy caterpillar, सभी बच्चों को पता होगा क्योंकि ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड से ही हमारे ये रेड हैरी कैटरपिलर मतलब जो Polyphagous Pest है वो ट्वेल्थ के स्टैंडर्ड से ही स्टार्ट हो जाते हैं। वेरी गुड, एमसेक्टा मुरी बच्चों ने बताना स्टार्ट किया कि क्या है इसका नाम, एमसेक्टा मुरी। एमसेक्टा मुरी the scientific name of red hairy caterpillar. Very good, सभी के आंसर आ रहे हैं कि एमसेक्टा मोरी। देन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स है वो ये है कि इसकी फैमिली क्या है। अभी तक बच्चों को ऑलरेडी पता है, पता थी कि इसकी फैमिली क्या होती है। आज मैं कुछ नई चीज़ बताने वाला हूँ उसमें आप लोगों के साथ, मतलब इसकी फैमिली आप लोग मुझे कमेंट करके बता दें कि फैमिली क्या है। देन इसके अंदर फैमिली में क्या चेंज हुआ वो मैं आपको बताऊंगा। मतलब अपडेटेड नॉलेज जो मिलेगा वो अपने यहाँ मिलेगा। इट मीन्स कि बिल्कुल अपडेट। जय राजधानी बिल्कुल बेटा। <clears throat> पहले इसकी फैमिली थी आर्कटिडी, क्या थी भाई, आर्कटिडी इसकी फैमिली थी, बट अभी उस फैमिली को आर्कटिडी को अपडेट कर दिया गया। क्या कर दिया, अपडेट। तो याद रहे कि जितने भी टाइगर मोथ होती है, जो ये क्या है अपना रेड हैरी कैटरपिलर ना, ये एक टाइगर मोथ की कैटेगरी में आता है। बेसिकली किसकी मोथ, किस कैटेगरी में आता है, टाइगर मोथ में। मतलब बिहार हैरी कैटरपिलर है स्पाइलोसोम ओब्लिक्वा, या ब्लैक हेडेड कैटरपिलर है स्पाइलिकैट्रिया ओब्लिसिमा, तो वो सब के सब किस कैटेगरी में आते हैं, टाइगर मोथ की कैटेगरी में। और टाइगर मोथ को अभी चेंज करके और एक नई फैमिली बना दी उसकी, इरेबिडी। तो याद रहे update, this is most important for you. Actually Arctiidae का क्या नाम हो गया, इरेबिडी। क्वेश्चन ये भी आ सकता है हमारा कि आर्कटिडी फैमिली का क्या नाम है, इरेबिडी। अदरवाइज क्वेश्चन क्या आएगा कि टाइगर मोथ फैमिली किस फैमिली से बिलोंग करते हैं, देन आपका आंसर क्या रहेगा, इरेबिडी से। तो याद रहे कौन सी क्या बिलोंग करते हैं इसे, टाइगर मोथ। जो अपने ब्लैक हेडेड कैटरपिलर वगैरह, रेड हैरी कैटरपिलर है, जो बिहार हैरी कैटरपिलर है, सबके सब किस फैमिली से बिलोंग करते हैं, आर्कटिडी से। आर्कटिडी का नाम चेंज करके अब क्या कर दिया, इरेबिडी। तो आपको अब कौन सी फैमिली मिलेगी वहां पे लिखी हुई, इरेबिडी फैमिली मिलेगी, अब आर्कटिडी नहीं मिलेगी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यही जो अपडेट थी वो लेटेस्ट अपडेट आप लोगों से रहे कि अब फैमिली क्या हो गई, इरेबिडी। देन अब मैं बात करता हूँ ऑर्डर की, तो ऑर्डर तो सभी बच्चों को पता होगा क्या है, लेपिडोप्टेरा। क्या है भाई? ऑर्डर लेपिडोप्टेरा। और अगर किसी को याद नहीं रहे, कोई ऐसे सोचे कि सर मेरे तो याद नहीं रहता, पता नहीं लगता कि कौन सा इंसेक्ट है वो किस ऑर्डर से बिलोंग करता है, तो कोई टेंशन लेने की नहीं। जिसके नाम के पीछे कैटरपिलर लगा जाए, जिसके नाम के पीछे कैटरपिलर लगा जाए, मैं यहाँ तीन चार चीज़ बेसिक बता देता हूँ इससे हटके थोड़ा सा। अगर किसी के नाम के पीछे कैटरपिलर लगाओ, क्या हो भाई? कैटरपिलर, तो बिना कुछ सोचे समझे वहां कर देना आप लेपिडोप्टेरा। मतलब ये आपका 99% सही जाएगा, क्योंकि आजकल थोड़े से मतलब जो ये अपने है ना फ्रूट वाले प्लांटेशन क्रॉप में, उनमें और स्टोरेज में एक दो एक्सेप्शन है इसके कि कैटरपिलर है फिर भी वो कोलोप्टेरा से बिलोंग करता है, वो मैं आपको बता दूंगा कि कौन कौन से एक्सेप्शन है। अदरवाइज किससे बिलोंग करेंगे वो? लेपिडोप्टेरा से। जिसके नाम के पीछे गर्भ लगा जाए, क्या नाम आ, क्या नाम ला जाए, जिसके भी नाम के पीछे गर्भ लग जाए, मतलब यार गर्भ किस चीज़ के है कि कोलियोप्टेरा ऑर्डर की होती है ना, तो गर्भ जिसके भी नाम के पीछे लग जाए उसको क्या बोलेंगे हम? कोलियोप्टेरा से बिलोंग करता है। या फिर जिसके नाम के पीछे बिट्टल लगा जाए या विविल लगा जाए। सिंपल सी थिंग बता रहा हूँ, ये रामबाण बोल सकते हैं हम इनको कि जिस आपको अगर ऐसे पूछ लेता है कि व्हाइट ग्रब किस ऑर्डर से बिलोंग करती है, तो बिना कुछ सोचे समझे याद रखना, ग्रब हो, बिटल हो, विविल हो, किससे बिलोंग करेगी? कोलियोप्टेरा से। That simple. कहीं भी आ जाए कुछ भी, तो आपको क्या है कि किससे बिलोंग कर रही है? ग्रब, बिटल और विविल, कोलियोप्टेरा से। यदि कैटरपिलर पूछ ले तो लेपिडोप्टेरा से। Simple thing. अब याद यहाँ पूछा मैंने कि रेड हैरी कैटरपिलर किस ऑर्डर से बिलोंग करता है, सीधा सा सिंपल आंसर है, पता है कि कैटरपिलर किससे करता है हमारे यहाँ, लेपिडोप्टेरा से। तो लेपिडोप्टेरा का नाम आता है, मतलब समझ जाना कि अगर हमें इंसेक्ट, हम सपोज that कि अभी जो अपने एग्जाम्स वगैरह में इनमें आता है ना कि जो थर्ड ईयर वाले एग्जाम में, तो उनमें पूछता है कि रेड हैरी कैटरपिलर इनमें से किस ऑर्डर से बिलोंग करता है, बिना कुछ सोचे समझे बता दो कि कैटरपिलर है किससे करेगा, लेपिडोप्टेरा से। यदि एक थोड़ा सा मैं अंतर दिखाता हूँ आपको, देखो मैंने ये एक तो लिखा हाउस फ्लाई, एक लिखा व्हाइट फ्लाई, मतलब हाउस फ्लाई और व्हाइट फ्लाई में ट्रू फ्लाई होती है ना, ट्रू फ्लाई बोलते हैं सभी लोग, जितने भी टीचर पढ़ाते हैं वो सभी एक बात बताते हैं कि डिप्टेरा में ट्रू फ्लाई आती है। अरे उनका मीनिंग क्या है ट्रू फ्लाई का, मतलब सत्य फ्लाई क्या चीज़ है, व्हाइट फ्लाई क्या, व्हाइट फ्लाई ये भी तो मतलब फ्लाई है ना। तो ट्रू फ्लाई का मीनिंग क्या है एक्चुअली, इनका उन, उनका मीनिंग ये चीज़ है कि जो वर्ड है वो उससे कनेक्टेड होगा, अलग अलग वर्ड नहीं होंगे। जबकि व्हाइट फ्लाई में व्हाइट अलग वर्ड है और फ्लाई अलग वर्ड है। याद रखना, आप जब भी किसी भी बुक्स में देखोगे ना तो ऐसे मिलेगा आपको कि हाउस फ्लाई तो सात लिखा हुआ मिलेगा, व्हाइट फ्लाई अलग अलग लिखा मिलेगा, मतलब सात है इसलिए क्या है ये ट्रू फ्लाई है। क्या है भाई ट्रू फ्लाई, और ट्रू फ्लाई किससे बिलोंग करेगी, सिंपल सी थिंग है डिप्टेरा से, काम खत्म। ट्रू फ्लाई किससे करती है, डिप्टेरा से। अदरवाइज ये है, अब ये किससे करती है, ये हेमिप्टेरा से। मतलब ये अलग अलग हो सकती है, कौन सी जो ट्रू फ्लाई नहीं है, बट ओनली ट्रू फ्लाई किससे बिलोंग करेगी हमारी डिप्टेरा से। यहाँ मैंने बेसिक चीज बता दी कि अगर ऐसा कभी हो जाता है, हाँ बेमिसिया टेबेसाई, वेरी गुड बेटा, जो व्हाइट फ्लाई का नाम बताया वो क्या होता है, बेमिसिया टेबिसाई। तो ये हेमिप्टेरा से बिलोंग करती है, जबकि हाउस फ्लाई क्या चीज़ है, ट्रू फ्लाई है ये, और ट्रू फ्लाई किससे बिलोंग करती है, डिप्टेरा से। ये चीज़ हो गई। अब इसके ऑर्डर की बात करूं मैं तो ऑर्डर क्या हो गया, लेपिडोप्टेरा। क्योंकि क्यों है लेपिडोप्टेरा ऑर्डर, क्योंकि लास्ट में क्या लग रहा है उसके, कैटरपिलर। अब कैटरपिलर लग रहा है तो वो लेपिडोप्टेरा से ऑर्डर से बिलोंग करेगा, सिंपल सी बात है। सो बातों की एक बात यहाँ तक हो गया। अब मैं बात करता हूँ इसके कि इसके डिस्ट्रीब्यूशन की, कि कहाँ कहाँ इसका डिस्ट्रीब्यूशन है। अगर Polyphagous Pest की बात की जाए रेड हेरी कैटरपिलर की, तो इसका डिस्ट्रीब्यूशन ऑल ओवर इंडिया में है लगभग। अगर सबसे ज़्यादा बात करें तो आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में, गुजरात में, एमपी में, यूपी में और राजस्थान में। तो ये क्या होगा इसका डिस्ट्रीब्यूशन। अगर डिस्ट्रीब्यूशन की बात की जाए तो कहाँ कहाँ हो गया, एपी, एमपी, यूपी, तमिलनाडु, महाराष्ट्र और आपनो राजस्थान, है ना। कहाँ कहाँ हो गया, एपी, एमपी, यूपी, तमिलनाडु, महाराष्ट्र और राजस्थान, ये इसका डिस्ट्रीब्यूशन हो गया। अब मैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है इसकी, मतलब हमें जो हमेशा माइंड में रखनी चाहिए और जो एग्जाम में पूछता है उनकी स्टार्ट करता हूँ। मतलब सबसे पहले इसकी बात करता हूँ इसके आइडेंटिफिकेशन की। अब मैं आइडेंटिफिकेशन की बात करता हूँ। एक्चुअली आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे, या तो हम लार्वी से करेंगे या फिर एडल्ट से करेंगे। लार्वी और एडल्ट का मतलब क्या हो गया कि लार्वी इमेच्योर स्टेज होती है उसको लार्वी बोला जाता है, जो सेक्सुअली मैच्योर होता है उसको एडल्ट बोला जाता है। ओके, कि लार्वी और एडल्ट में क्या अंतर है कि जो इमेच्योर स्टेज है, मतलब जो सेक्सुअली मैच्योर नहीं है उसको लार्वी बोलते हैं, और जो सेक्सुअली मैच्योर हो गया उसको एडल्ट बोलते हैं। That's it. अब देखो इसकी लार्वी की आइडेंटिफिकेशन होगी एक तो, एक किसकी होगी एडल्ट की, कि हम एक तो लार्वा पहचानेंगे, फिर क्या पहचानेंगे उसका एडल्ट। तो एडल्ट और लार्वा पहचानने का तरीका क्या है कि लार्वा आप जब भी देखोगे ना, इसका लार्वा, इसका लार्वा आपको मतलब स्टोनली ब्लू कलर का होता है ना, मतलब कैसे बताऊं कि अंबर ग्रीन, अंबर ग्रीन, अंबर ग्रीन का मतलब वो अपने होता है ना कि वो क्या शाम के टाइम कभी कभी अंधेरा हो जाता है, बिल्कुल रेड रेड कलर का हो जाता है आसमान, क्या बोलते हैं उसको कि वो अंबर वंबर ऐसा ही, उससे रिलेटेड है ये कि वो अंबर ग्रीन मतलब उससे कलर का होगा पर ग्रीनिश कलर का बनेगा। तो अंबर ग्रीन कलर की लार्वी होती है इसकी, हमेशा याद रखना, अंबर ग्रीन कलर की लार्वी होती है। और इस पे क्या चीजें प्रेजेंट होती है, न्यूमरियस हेयर प्रेजेंट होते हैं भाई। न्यूमरियस हेयर मतलब बहुत ज्यादा संख्या के अंदर बाल बाल प्रेजेंट होते हैं। आप कभी भी देखना कि जो इसकी जो लार्वे की ऐसे होता है ना कि बोलते हैं कि मतलब इसके लार इसके लार्वी को जब भी देखेंगे तो उसके ऊपर इतने ज्यादा बाल मिलेंगे कि आपको अपने सर से भी ज्यादा गहरे, अपने सर से भी ज्यादा, मतलब उसको क्या बोलते हैं कि न्यूमरियस हेयर प्रेजेंट है किसके ऊपर, लार्वी के ऊपर, और उसका कलर कैसा होगा, अंबर ग्रीन। ये इसके लार्वी की पहचान है, सिंपल। या यहाँ समझ में आ रहा है क्या लार्वी की पहचान क्या हो गई कि अंबर ग्रीन कलर की मिलेगी, न्यूमरियस हेयर मिलेंगे। और यदि इसकी मैं हाइट की बात करूं, मतलब सॉरी लेंथ की बात करूं तो 2.5 टू 5 सेंटीमीटर, और यदि एम एम की बात करूं अराउंड 25 एम एम।
ओके, तो ये इसकी क्या हो गई लेंथ। अगर आपको कहीं भी कोई लार्वी मिलती है जिसकी 2.5 या 5 सेंटीमीटर तक उसकी लेंथ है, उस पर बहुत ज़्यादा घने ज़्यादा बाल हैं और उसका कलर है वो कैसा है, अंबर ग्रीन का, अंबर ग्रीन कलर का, तो डायरेक्ट बिना कुछ सोचे समझाना कि ये रेड हैरी कैटरपिलर की लार्वी है। किसकी लार्वी है भाई? रेड हैरी कैटरपिलर की। और बात होती है अब एडल्ट की, बात किसकी है? एडल्ट की। तो एडल्ट में क्या चीज़ होती है कि एडल्ट होता है इसका, तो एडल्ट के अंदर विंग प्रेजेंट है, तो एडल्ट में जो विंग प्रेजेंट है वो आगे वाली विंग में तो कुछ नहीं होता, बस जो यहाँ जो लास्ट में जो एनल मार्जिन है, क्या है ये एनल मार्जिन, मतलब जो पोस्टीरियर मार्जिन होता है ना, तो उसको क्या बोलते हैं एनल मार्जिन। ये जो एनल मार्जिन है, ये पोस्टीरियर मार्जिन, ये येलोइश कलर का होगा। कैसा होगा भाई? येलोइश कलर का। एनल मार्जिन है वो येलोइश कलर का होगा। फोर विंग की बात कर रहा हूँ, आगे वाली विंग है तो क्या कहलाती है? फोर विंग। पीछे वाली विंग है क्या कहलाती है? Hind wing. हम सबको पता है इन दोनों चीज़ों का। पीछे वाली क्या है भाई? हाइंड विंग, आगे वाली फोर विंग। ओके, तो जो एनल मार्जिन है, मतलब जो लास्ट कोने वाला मार्जिन होता है ना, उसको एनल मार्जिन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Anal margin. जो एनल मार्जिन है ये क्या होता है कि बिल्कुल येलोइश कलर का होता है। कैसे होता है? येलोइश कलर का। देन जो हाइंड विंग है इस पे ब्लैकिश स्पॉट पाए जाते हैं। बस ये जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है, ब्लैक स्पॉट किस पे? हाइंड विंग के ऊपर। ये इसके एडल्ट की पहचान है। अब मैं आप लोगों को एक बार इसका लार्वा और इसका एडल्ट दोनों दिखा देता हूं। गुरुजी राम राम, सभी को नमस्कार। आ जाओ भाई आ जाओ। अब मैं इसका एडल्ट और लार्वा की मतलब आइडेंटिफिकेशन हमेशा हमेशा के लिए याद रहेगी हमें कि क्या चीज़ है आइडेंटिफिकेशन में इसमें। Life cycle of red hairy caterpillar, जो मैंने आइडेंटिफिकेशन बताई वो कि वो हमेशा आपको याद रहेगी। अब देखना, ये इसकी लार्वी है। ये क्या है? लार्वी अंबर ग्रीन कलर की है, मतलब अंबर तो ऊपर तो कैसा कैसा क्या है इसके अंदर रेडिश रेडिश सिम्टम्स हैं, और जो नीचे से वो मतलब ग्रीन कलर की होगी, मतलब जो वेंट्रल सरफेस है वो तो क्या है उसका ग्रीनिश कलर का मिलेगा, जो अपर सरफेस वो क्या है कि अंबर कलर का मिल रहा है। इस पे न्यूमरस बाल हैं, किसी भी लार्वी के अंदर देख लो, मतलब बहुत ज्यादा बाल प्रेजेंट है, किसी मतलब न्यूमरस हेयर प्रेजेंट है, बहुत ज्यादा हेयर प्रेजेंट है। किसकी बात हो रही है? लार्वी की। ये तो लार्वी की सिम्टम्स हो गए। यदि मैं बात करता हूँ एडल्ट की, ये इसका एडल्ट देखो कि एडल्ट है, फोर विंग है, फोर विंग के अंदर तो जो एनल मार्जिन है, देखो ये येलो येलो कलर के स्पॉट दिख रहे हैं यहाँ पे, तो जो एनल मार्जिन के एनल मार्जिन पे एडल्ट में येलो कलर के स्पॉट मिलेंगे। ये है हाइंड विंग, हाइंड विंग पे देखो ब्लैक ब्लैक कलर के स्पॉट है। ये इसके आइडेंटिफिकेशन हो गए। यही आइडेंटिफिकेशन है किसका? रेड हैरी कैटरपिलर का। यदि आपको ऐसा मोथ कभी दिखता है जिसके फोर विंग के एनल मार्जिन पे येलो कलर के येलोइश कलर मिल रहा है और हैंड विंग के पे ऊपर बिल्कुल ब्लैक कलर के स्पॉट मिल रहे हैं, वो क्या हो गई, रेड हेरी कैटरपिलर। और इसकी जो लार्वी है जो अंबर ग्रीन कलर की होगी और उसके ऊपर न्यूमरस हेयर प्रेजेंट होंगे, वो क्या वो चीज़ हो गई हमारी। ओके, यहाँ तक की बात हो गई। तो ये इसके आइडेंटिफिकेशन हो गई। यही आइडेंटिफिकेशन आप लोगों को क्या क्या लिखना है इसके अंदर कि इसकी जो लार्वी की जो हाइट लेंथ होती है वो 2.5 से 5 सेंटीमीटर तक होती है, वो अंबर ग्रीन कलर की होती है, न्यूमरस हेयर प्रेजेंट है, एडल्ट होता है, एडल्ट में विंग स्पैन होता है, मतलब हैंड विंग और फोर विंग प्रेजेंट होती है दोनों। फोर विंग के ऊपर एनल मार्जिन के में येलोइश कलर पाया जाता है, हैंड विंग के अंदर ब्लैकिश स्पॉट पाए जाते हैं। ये इसका आइडेंटिफिकेशन हो गया, दैट्स इट. अगर कभी ऐसा आपको पूछ लिया जाए कि ऐसा कौन सा इंसेक्ट है जिसके हैंड विंग के ऊपर ब्लैकिश स्पॉट पाए जाते हैं, then your answer should be the red hairy caterpillar. तो गुड आफ्टरनून, तो ये चीज हो गई। तो मतलब ऐसा आइडेंटिफिकेशन आपसे पूछ लिया जाए तो आपका आंसर क्या रहेगा, ये इसके आइडेंटिफिकेशन है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आता है इसमें से वही आता है कि ऐसी कौन सी लार्वी है जो अंबर ग्रीन कलर की है, न्यूमरस हेयर पाए जाते हैं और 2.5 टू 5 सेंटीमीटर जिसकी लेंथ है, तो आपका क्या आंसर रहेगा कि रेड हैरी कैटरपिलर की लार्वी है और एडल्ट के करैक्टर पूछ लिए जाए तो ये होंगे। ये हमने आइडेंटिफिकेशन की बात कर ली, इसकी आइडेंटिफिकेशन। आफ्टर दैट अब मैं बात करता हूँ इसकी लाइफ साइकिल की, जो सबसे इंपॉर्टेंट है, जिसमें से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं कि लाइफ साइकिल। तो लाइफ साइकिल एक्चुअली इसमें कंप्लीट लाइफ साइकिल होती है या इनकम्प्लीट लाइफ साइकिल होती है, ये बता दिए मुझे आप कि इसमें किस टाइप की लाइफ साइकिल होती है, कंप्लीट और इनकम्प्लीट। तो इसमें कंप्लीट और इनकम्प्लीट का मीनिंग क्या होता है, सबको पता है कि जो कंप्लीट लाइफ साइकिल होती है उसको बोलते हैं होलो मेटाबोलस, जो इनकम्प्लीट लाइफ साइकिल होती है उसको बोलते हैं हेमी मेटाबोलस। तो इट मीन्स होलो और हेमी के अंदर क्या कंडीशन है कि हेमी में तो ओनली तीन स्टेज बनेंगी, एग, फिर nymph, after that adult. Complete, सभी के आंसर आ रहे हैं कि कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस, वेरी गुड। तो कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होती है, इसको मैं क्या बोल सकता हूँ, होलो मेटामॉर्फोसिस, ठीक है, क्योंकि एक ही बात है, कंप्लीट को आप होलो मेटामॉर्फोसिस भी बोलते हो, होलो मेटामॉर्फोसिस। तो कंप्लीट का मतलब अब इसके अंदर चार स्टेज बनेंगी, कौन सी बनेंगी, चार। First one egg, second one larva, third one pupa और लास्ट एडल्ट। ओके, तो चार स्टेज बन गई। आपका जो क्वेश्चन आता है ना, पहली चीज तो यही आता है, याद रखिए कि होलोमेटाबोलस में इनकम्प्लीट या कंप्लीट किस टाइप का होता है। बिल्कुल बच्चों के आंसर आ रहे हैं एग, लार्वा और प्यूपा और एडल्ट। तो चार स्टेज हो गई। अब चारों स्टेज की मैं डायरेक्ट एक डायग्राम बना के बता देता हूं आपको, इससे याद भी रहेगा हमें और समझने में भी इजी रहेगा। सबसे पहले मैंने इस स्टेज को क्या मान लिया, एग। इसको क्या मान लिया मैंने, लार्वा। इसको क्या मान लिया मैंने, प्यूपा। और इसको क्या मान लिया, एडल्ट।
ठीक है, अब मैं बात करूंगा सबसे पहले कि कोई बताएगा मुझे कि कितने एग, मतलब एक सिंगल फीमेल होती है किसकी, रेड हेरी कैटरपिलर की, वो कितने एग देती है एक बार में, मतलब एक सिंगल फीमेल की फेकुंडिटी क्या है, ये चीज समझ लेना। वो क्वेश्चन पूछेगा ना आपसे, वो इस टाइप से पूछेगा कि the fecundity of the red hairy caterpillar. तो एक्चुअली फेकुंडिटी का मतलब क्या होता है कि किसी भी चीज के अंडे देने की कैपेसिटी। वेरी गुड, किरण का आंसर आए कि पंद्रह सौ एग, तो बिल्कुल सही है कि मतलब फेकुंडिटी क्या चीज है कि किसी भी इंसेक्ट के एग, वो उसकी फर्टिलिटी की जो कैपेसिटी है ना, उसको क्या बोलते हैं, फेकुंडिटी। तो याद रखना कि एग देने की जो कैपेसिटी है वो फेकुंडिटी होगी। क्वेश्चन किस टाइप से आएगा, the fecundity of red hairy caterpillar, then option मिलेंगे आपको पाँच सौ, छह सौ, हज़ार, पंद्रह सौ। तो आपको आपका आंसर चूज करना है। तो वो क्या चीज़ है, किसकी बात कर रहा हूं मैं, फेकुंडिटी की। तो फेकुंडिटी कितनी है इसकी, फिफ्टीन थाउजेंड है, सॉरी फिफ्टीन हंड्रेड। तो पंद्रह सौ एग हो गए किसके, रेड हेरी कैटरपिलर के। अब ये क्या होंगे कि एग से बाद में क्या बनेगा, लार्वा। जब एग के बाद में जब लार्वा बनता है उसको बोलते हैं हैचिंग। याद रखना क्या बोलते हैं भाई, हैचिंग। या मैं जो नीचे स्पेशल टर्म लिखता हूं ना, इनमें से ही क्वेश्चन आते हैं। मतलब क्वेश्चन आने का मतलब क्या चीज है कि वो पूछता क्या है, हैचिंग। एक्चुअली हमें पता होता है कि ये चीज है, बट हमें पता नहीं लगता कि हैचिंग क्या चीज है। तो देखो हैचिंग क्या चीज है, it means hatching उसको बोलते हैं जब अंडा, अंडा है अपना, एग है, उस एग का जब फटकर बाहर आना, उसमें से लार्वा बाहर आता है ना, उसको हैचिंग बोलते हैं। ऐसा उसमें देखते हैं ना मुर्गे वाले में से कि हैचिंग क्या चीज़ है कि उसमें भी इक्कीस दिन पे हैचिंग होती है कि जो मुर्गी का अंडा है उसको आप इक्कीस दिन तक दर्रे रखो, उसके बाद में से उसमें चूजा बाहर आता है। मुर्गी का अंडा तो सब जानते हैं क्योंकि आधे से एक लोग तो लोगों के तो पेट में हैचिंग होती होगी मुर्गे के अंडे की, कि बाद में चूजा अंदर बोल रहा है भाई साहब आज कहाँ गया मैं गलत जगह, तो वही चीज़ है हैचिंग। तो याद रखना कि हैचिंग क्या चीज, क्या चीज़ है कि अंडे का, अंडे से चूजा का बाहर आना, मतलब यहाँ अपने चूजा तो है नहीं तो क्या आएगा, लार्वा बाहर आएगा, तो अंडे का टूटकर लार्वा बाहर आ रहा है, उसको मैंने बोल दिया हैचिंग। और इसकी हैचिंग होती है आपकी टू टू थ्री डेज में, याद रहे ये हैचिंग टाइम क्या है इसका, टू टू थ्री डेज। तो मैंने यहाँ मतलब एग से लार्वा बना, ये क्या, क्या प्रोसेस थी, हैचिंग वाली, और हैचिंग की प्रोसेस थी तो कितने दिन में हो गई यहाँ पे, दो से तीन दिन के अंदर हैचिंग की प्रोसेस मैंने कंप्लीट कर दी। अब then उसके बाद में लार्वा बन गया, लार्वा के बाद में क्या बनेगा, प्यूपा। तो लार्वा कितने दिन तक चलेगा, उस्मायन काल, हिंदी के अंदर क्या बोलते हैं, उस्मायन काल, पता नहीं मेरे को भाई क्या बोलते हैं उस्मायन काल, आज पहली बार नाम सुना है। अपना एग नहीं होता, मॉर्निंग एट नाइट, वो बाद में जवाब देंगे आपका। देखो लार्वा से प्यूपा की बात करते हैं, मतलब लार्वा, लार्वा के अंदर लार्वल स्टेज होती है, ये एक चीज होती है मोल्टिंग होती है, क्या होती है, मोल्टिंग। तो वो समझाता हूं मैं मोल्टिंग क्या चीज है। वैसे अपन ने जब morphology की क्लास ली थी तो उसके अंदर बताया था कि मोल्टिंग क्या चीज़ है, कि उसकी पुरानी स्किन का तो उतरना और उसके बाद में उसकी नई स्किन बन जाना उस पर, मतलब पुरानी स्किन का उतरना उसके बाद में उसके ऊपर नई स्किन बन जाता है, उसको क्या बोलते हैं, मोल्टिंग। तो कोई बताएगा मेरे को कि कितने टाइम मोल्टिंग करता है रेड हैरी कैटरपिलर का larva. This is most important for you.
वो क्वेश्चन क्या पूछेगा कि हाउ कितने टाइम्स मोल्टिंग हो रही है रेड हेरी कैटरपिलर के अंदर, कितने टाइम मोल्टिंग हो रही है, तो वो कौन बताएगा मेरे को कि कितनी बार मोल्टिंग हो रही है। और उसके बाद मैं बताऊंगा कि स्टेज क्या चीज़ है और मोल्टिंग क्या चीज़ है, दोनों में डिफरेंस बताऊंगा कि स्टेज तो कब होगी, कितनी तो स्टेज होगी, कितनी मोल्टिंग होगी। तो पहले ये बता दो आप मुझे कि मोल्टिंग कितनी बार करेगा, और मैं मोल्टिंग का अर्थ बता देता हूँ आपको। मतलब पुरानी स्किन का उतरना, जो पुरानी हमारी ओल्ड स्किन है वो तो रिमूव होगी, उसकी जगह नई बनेगी, उसको मोल्टिंग बोलते हैं। हाँ, बच्चों ने बताया कि removal of old cuticle and formation of new cuticle is known as moulting. Very good. तो six to seven days, seven to thirteen days, days नहीं पूछ रहा बेटा मैं, मतलब कितनी बार मोल्टिंग करेगा वो, मोल्टिंग करेगा ना तो कितनी बार मोल्टिंग करेगा, दिन में नहीं, मतलब मोल्टिंग में नंबर आएंगे ना कि पांच बार मोल्टिंग कर रहा है, सात बार मोल्टिंग कर रहा है, दस बार मोल्टिंग कर रहा है, तो कितनी बार मोल्टिंग करेगा, वो चीज पूछना चाह रहा हूं मैं। तो, तो मतलब पुरानी स्किन तो उतरेगी यहाँ पे और नई स्किन बनेगी, सिंपल थिंग है। तो ये चीज हो गई हमारी मोल्टिंग। तो मैं बता देता हूं आपको कि लार्वा जब प्यूपा बनता है तो उससे पहले वो पांच बार मोल्टिंग करता है, फाइव टाइम मोल्टिंग। कितनी बार करता है? Five time moulting. अब देखो मैं एक चीज समझाना चाह रहा हूं आपको कि वो मोल्टिंग और स्टेज पूछ लेता है, कई बार मोल्टिंग और स्टेज पूछ लेता है। इसका मीन्स क्या चीज है, देखो मोल्टिंग और स्टेज का मीनिंग क्या है कि फर्स्ट इंस्टार थी, उसके बाद में देखो मैंने पांच इंस्टार बना दिया यहाँ पे, मैं इसको थोड़ा सा समझा सही वाले तरीके से समझा देता हूँ, मतलब बड़ा करके ही। देखो ये इसने क्या कर लिया यहाँ पे, बिल्कुल सही बच्चों के आंसर सभी आ रहे हैं, सबके आ रहे हैं कि पांच बार मोल्टिंग कर रहा है। क्या चीज कर रहा है? पांच बार moulting, it means first bar moulting की। चंचल ने बताया कि छह मोल्टिंग, मोल्टिंग छह नहीं वो स्टेज है। अब मैं बताऊंगा देखो कि स्टेज और मोल्टिंग क्या चीज है। यहाँ पे इन, ये मेरे फर्स्ट इंस्टार थी उसकी, ठीक है। उसके बाद इसने एक बार मोल्टिंग की, ये साइज में आ गया। दूसरी बार मोल्टिंग की, इस साइज में आ गया। तीसरी बार मोल्टिंग की, इस साइज में आ गया। चौथी बार मोल्टिंग की, इस साइज में आ गया। और पांचवी बार मोल्टिंग की, इस साइज में आ गया। मोल्टिंग तो पांच बार हो गई, कितनी बार हो गई मोल्टिंग? तो पांच बार। देन मैं स्टेज की बात करता हूं कि स्टेज कौन सी थी, एक, फिर उसने दूसरी स्टेज ले ली, फिर तीसरी स्टेज ले ली, फिर चौथी स्टेज ले ली, फिर पांचवी स्टेज ले ली और लास्ट में छठी स्टेज। तो अब मैं बात करूंगा कि स्टेज तो कितनी होंगी, छह, और मोल्टिंग कितनी होंगी, पांच। तो याद रहे कि कभी भी आपको स्टेज देके यदि मोल्टिंग पूछता है तो आप उसमें से एक लेस कर देना, या मोल्टिंग देके स्टेज पूछता है तो उसके अंदर एक ऐड कर देना, सिंपल सी थिंक है। स्टेज देके यदि मोल्टिंग पूछता है तो आप दूसरी चीज समझा देना, मतलब ये तो क्या है इसकी मोल्टिंग, और ये क्या है इसकी स्टेज। तो मैं इसमें से कोई भी दोनों में से एक लाइन लिख सकता हूं कि इंसेक्ट जो लार्वा है वो एडल्ट वो प्यूपा बनने के लिए सिक्स स्टेज क्रॉस करेगा या फिर फाइव टाइम मोल्टिंग करेगा। सिंपल है, स्टेज है, हाँ, change in the form of insect instar, very good, मतलब उसका जो फॉर्म है वही चेंज हो रही है। तो समझ रहे हैं ना अपन, पहले छोटा था, मोल्टिंग होते बड़ा हो गया, फिर बड़ा हो गया, फिर बड़ा हो गया, फिर बड़ा, और लास्ट में सबसे बड़ा मतलब वो लास्ट इंस्टार थी उसकी, उसके बाद वो किसके अंदर चेंज हो जाएगा कि फिर प्यूपा के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये चीज़ है। तो फाइव टाइम मोल्टिंग कर ली उसने। यदि स्टेज की बात करूंगा तो मैं इसी के ऑब्लिक में लिख दूंगा कि सिक्स स्टेज हो जाएंगे कंप्लीट। तो ये ये क्वेश्चन बहुत बार पूछ लिया जाता है कि रेड हैरी कैटरपिलर कितनी बार वो कितने टाइम मोल्टिंग करता है, तो याद रहे कि पांच टाइम मोल्टिंग करता है। ओके, then अब ये टाइम लेगा यहां से यहां तक इसको कंप्लीट होने में कुछ तो टाइम लेगा ही, कितना टाइम, तो मतलब एक फिक्स टाइम पीरियड होगा कि इतने टाइम इतना लेगा। तो ये मतलब टाइम लेता है अराउंड फिफ्टीन टू ट्वेंटी थ्री डेज। कितना ले रहा भाई, fifteen to twenty three days. Chanchal Gupta, yes sir, moulting five moulting and six stage, yes बिल्कुल सही है आपका आंसर। आफ्टर दैट प्यूपा, फिर उसके बाद में क्या है, प्यूपा। तो अब देखो प्यूपा में क्या चीज है कि प्यूपा एक ऐसी स्टेज है, इसको रेस्टिंग स्टेज बोलते हैं। ये डायरेक्ट लाइन लिखी आती है, मैं वो वो की वो लाइन लिख देता हूँ, वो आपके जो एग्जाम में आती है वो क्या आती है, प्यूपा इज रेस्टिंग स्टेज और लार्वा इज फीडिंग स्टेज। ये दोनों लाइन ऐसे कैसे लिखी आती है, मतलब एग्जैक्ट क्या चीज पूछता है वो पूछ सकता है ये है कि ऐसी कौन सी स्टेज है जो रेस्टिंग स्टेज, मतलब नॉन फीडिंग भी बोल दो इसको। रेस्टिंग के अलावा अगर दूसरा नाम आ जाएगा ना तो वो क्या आ जाएगा, नॉन फीडिंग। तो सभी को याद रहे कि प्यूपा एक ऐसी स्टेज है वो हमें किसी प्रकार का डैमेज नहीं पहुंचाती, मतलब किसी प्रकार का डैमेज नहीं पहुंचाती कौन, प्यूपा। और जो नुकसान पहुंचाने वाली स्टेज कौन सी है, मैच्योर ओनली लार्वा। प्यूपा मतलब जैसा है वैसा का वैसा एक कोकून बन जाता है, कोकून के अंदर वो रहता है, मतलब ऐसे कहते हैं ना कि ये बिल्कुल डोरमेंसी स्टेज में है, कोई काम नहीं करता। जैसे अपने बुखार चढ़ जाए तो अपन प्यूपा बन जाते हैं, प्यूपा बन जाता है मतलब अपन ना तो खाने का मन करता है किसी का, घर वाले लेके आते हैं ले भाई ये ये खा ले, नहीं मेरे को ये भी नहीं खाना, वो खा ले, वो भी नहीं खाना। तो प्यूपा ये क्या चीज़ है, रेस्टिंग स्टेज, कोई काम नहीं करती, कोई फीडिंग नहीं करती, जैसी कि है वैसी की वैसी रहेगी, ओनली लार्वा फीडिंग करती है। दोनों लाइन ऐसे कैसे लिखी जाती है, आपको याद रहे कि ऐसी कौन सी स्टेज है जो रेस्टिंग स्टेज कहलाती है, प्यूपा है, ऐसी कौन सी स्टेज है जो फीडिंग स्टेज कहलाती है, लार्वा। ओके, तो resting stage, pupa and larva, feeding stage, very good, ये चीज है। तो ये दोनों की दोनों लाइन ऐसे कैसे लिखी लिखी आती है, आप लोगों को याद रहे कि क्या चीज है। आफ्टर दैट हम बात करते हैं कि प्यूपा बन गया, प्यूपा से एडल्ट बनने के लिए वो कितने टाइम तक रहता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट है इसके अंदर। प्यूपा से एडल्ट बनने के लिए कितने टाइम तक रहता है, वो रहता है नाइन टू टेन मंथ्स।
Nine to ten month, this is most important. कि वो क्या पूछता है कि उसकी जो प्यूपल स्टेज होती है, इसको क्या बोलते हैं, प्यूपल स्टेज। तो प्यूपल स्टेज कितने दिन की होती है, तब आपका आंसर क्या रहेगा कि नौ से दस महीने तक प्यूपा रहता है। मतलब ये मान के चलो आप थोड़े दिन तो वो एक्टिव रहेगा, उसके बाद में ऐसी कंडीशन में चला जाएगा कि जैसा है वैसा का वैसा रहेगा, किसी प्रकार का कोई डैमेज नहीं पहुंचाएगा। सोइल के अंदर जाता है, मतलब सोइल के अंदर भी अराउंड ट्वेंटी थ्री सेंटीमीटर, वो ट्वेंटी थ्री सेंटीमीटर तक, या मैं लिख सकता हूँ कि ये 23 सेंटीमीटर डेप्थ के अंदर चला जाएगा। कहाँ में, कहाँ पे, सोइल के अंदर। ये सरफेस अपना, सरफेस से 23 सेंटीमीटर ऐसे मान के चलो, यहाँ जाके इसको मॉइस्चर मिलेगी, वहाँ मॉइस्चर के अंदर ही प्यूपल स्टेज करेगा कंप्लीट। तो कितनी डेप्थ में चला गया, 23 सेंटीमीटर में। यहाँ जाके क्या करेगा, पहले तो इसके जो बाल हैं, बहुत ज़्यादा बाल हैं ना बॉडी के ऊपर, तो बहुत ज़्यादा बाल है उनको रिमूव करेगा, सभी बाल पूरे जितने भी बाल हैं उनको रिमूव कर देगा, और उनका क्या कर देगा, फिर बूढ़े के बाल खरीद लेगा। मतलब लेते हैं ना बच्चे कि घर वाले जो बाल हैं वो अगर घर में लेडीज़ वगैरह के जो, तो उनको देख के फिर बूढ़े के बाल खाते हैं, तो वो बूढ़े के बाल खरीद लेगा। It means वो क्या कर लेगा कि उसका ऐसी चीज़ बनाएगा उन बालों से और मिट्टी से दोनों को मिला के, उसको अर्थन कोकून बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अर्धन कोकून। तो क्या चीजें हो गई यहाँ कि वो अर्थन कोकून बनाता है, खुद के बाल रिमूव कर दिया, वहां से मिट्टी ले ली, मिट्टी और बालों से मिला के अर्थन कोकून कर लिया, उसके अंदर प्यूपा बन गया, वो कोकून के अंदर खुद रहेगा। मतलब वो जब नौ से दस महीने तक रहेगा ना तो कोकून में रहेगा। जब बारिश आएगी नेक्स्ट सीजन में, जब ऑनसेट ऑफ the monsoon होगा ना, कि जब बारिश आना स्टार्ट हो जाएगी, मतलब आप क्या मान सकते हैं कि बारिश कब होती है अपने राजस्थान में, तो बहुत ज़्यादा लेट होती है कि जून का टाइम होता है एक्चुअली। वैसे केरल के अंदर एक जून में आती है, राजस्थान में पंद्रह जून के समथिंग आती है। तो मिड जून से मिड अगस्त के समथिंग ये वापस बाहर आता है, मिड जून से मिड अगस्त के समथिंग वापस वापस बाहर आएगा। कहां से, अर्थन कोकून से। 23 सेंटीमीटर नीचे जाके मॉइस्चर के अंदर क्या बनाता है, अर्थन कोकून बनाता है, खुद के बाल रिमूव कर देता है। उसके बाद नौ से दस महीने तक उसी कंडीशन में रहेगा, किसी प्रकार कोई एक्टिव नहीं करेगा। ये एक्टिव कब होगा, जब ऑनसेट ऑफ मानसून, जब बारिश आना स्टार्ट हो जाएगी, उसके बाद निकलेगा यहाँ से। Then फिर क्या बन जाएगा कि एडल्ट, एडल्ट से क्या हो रहा है, फिर एग, मतलब एडल्ट मैच्योर होंगे। मैच्योर होने के बाद क्या चीज़ है कि मैच्योर होने के बाद क्या हो जाएगा कि वो मैटिंग करेंगे फीमेल से, फीमेल से मैटिंग करने के बाद एग लेइंग करेंगे। एग कितने देंगे, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ देने के बाद फिर वही प्रोसेस चालू हो जाएगी। मतलब ये चीज़ हो गई कि वो कितने कितने दिन में करता है। अब मैं दो एक चीज़ और इंपॉर्टेंट बताना चाहता हूँ आपको, मतलब मोल्टिंग से रिलेटेड है वो, सॉरी वोलेटाइन से। तो वोलेटाइन क्या चीज़ है, पहले तो ये बता दूं कि अगर कोई भी इंसेक्ट एक साल में कितनी जनरेशन पूरी करता है उसको वोलेटाइन बोलते हैं, कि वो कितनी जनरेशन पूरी कर रहा है एक साल में उसको वोलेटाइन बोलते हैं। इसमें कैसे होता है, एक तो यूनिवोलेटाइन, यूनिवोलेटाइन, और इसकी स्पेलिंग क्या है, यूनिवोलेटाइन। और जो दूसरा है वो है बाइवोलेटाइन, और फिर है मल्टीवोलेटाइन। देखो क्या चीज है, मतलब एक साल में कितनी जनरेशन पूरी कर रहा है उसको क्या क्या नाम दे दिया मैंने, वोलेटाइन, कि एक साल में कितनी, यदि एक साल में सिंगल जनरेशन पूरी करता है तो यूनिवोलेटाइन हो जाएगा, यदि एक साल में दो जनरेशन पूरी करता है तो बाइवोलेटाइन हो जाएगा, यदि एक साल में तीन जनरेशन वो सॉरी दो से ज़्यादा जनरेशन पूरी कर रहा है तो मल्टीवोलेटाइन हो जाएगा। तो ये हमारा वो यूनिवोलेटाइन होता है। कैसा होता है, यूनिवोलेटाइन, मतलब ये एक ही जनरेशन पूरी करता है पूरी एक साल के अंदर red hairy caterpillar. Sir aphids में नहीं होती है ना ये मेटामॉर्फोसिस स्टेज, नहीं, एक्चुअली एफिड में तो क्या है कि वो हेमिप्टेरा ऑर्डर से बिलोंग करता है एफिड, तो उसके अंदर तो इमेच्योर स्टेज होती है, मतलब एग के बाद निम्फ बनेगा, निम्फ के बाद डायरेक्ट एडल्ट बनता है उसके अंदर। वो तो 45 जनरेशन खुद की एक साल के अंदर एफिड होता है ना, वो 45 जनरेशन कंप्लीट कर देता है। आइए मान के चलो कि उसकी तो एवरेज बहुत ज़्यादा है, अगर अपनी एक साल में 45 जनरेशन पूरी हो जाए तो अपन क्या कर सकते हैं, मतलब ऐसे मान लो मेरा अंदाजा है कि साल भर में कोई सौ फुट तक के इतनी भीड़ लग जाए कि एक आदमी के ऊपर दूसरा आदमी खड़ा हो अगर पैंतालीस जनरेशन हो जाए तो। याद रखिए एक्चुअली उसमें तो है ना वैसे भी पार्थेनोकार्पी टाइप का वो होता है, सेक्सुअल वो नहीं होता, एक्सेक्सुअल टाइप का उसमें रिलेशनशिप होता है एफिड के अंदर। एफिड पढ़ाएंगे तब उसके अंदर बताएंगे, एफिड भी अभी मस्टर्ड में आने वाला है, जस्ट कोई दिक्कत नहीं। तो ये चीज़ें बता दी मैंने, यूनिवोलेटाइन, बाइवोलेटाइन और मल्टीवोलेटाइन। It means जो एक जनरेशन पूरी करता हो एक साल में यूनिवोलेटाइन, जो एक साल में दो जनरेशन पूरी करता हो बाइवोलेटाइन, जो एक साल में तीन जनरेशन या दो से ज़्यादा जनरेशन पूरी करता हो multivoltine. Actually red hairy caterpillar univoltine है। तो क्या लिखूंगा मैं इसके अंदर कि ये एक जनरेशन एक साल में कंप्लीट कर देता हो, पर जनरेशन वन ईयर, वन ईयर मतलब वन जनरेशन पर ईयर क्या होगी इसकी कंप्लीट। अब है टोटल लाइफ साइकिल, मतलब टोटल लाइफ साइकिल का मतलब क्या हुआ कि एग से लार्वा में हैचिंग होकर लार्वा बनने में कितना टाइम लगा, लार्वा से प्यूपा बनने में कितना टाइम लगा, प्यूपा से एडल्ट बनने में कितना टाइम लगा, इसको पूरे को मिला के क्या बोलते हैं कि टोटल लाइफ साइकिल। क्या बोलते हैं मैं पूरे को मिला के टोटल लाइफ साइकिल। यदि मैं इसकी टोटल लाइफ साइकिल की बात करूं तो अराउंड 30 टू 45 डेज, मतलब 30 टू 45 डेज, 30 से 45 दिन तक, एक से डेढ़ महीने का आप एवरेज लगा लो कि एक से डेढ़ महीने में खुद की लाइफ साइकिल कंप्लीट कर लेता है। बाकी 9 से 10 महीने तक क्या रहता है वो जैसी जैसी कंडीशन है वैसी की वैसी में प्रेजेंट रहेगा। It means total life cycle is around 30 to 45। Very good answer आ रहे हैं बच्चों के कि 30 टू 45 डेज क्या होती है इसकी टोटल लाइफ साइकिल होती है। ये लाइफ साइकिल कंप्लीट हो गई। अब मैं एक बार आपको डायग्राम बना के, मतलब आप लोगों आपके माइंड में डायग्राम बनाना कि क्या क्या चीज़ होती है, और मैं रिपीट करता हूँ, आप लोग उसको खुद के साथ दोहराना। देखो सबसे पहले क्या होता है कि एडल्ट होता है एक हमारे पास, वो एडल्ट क्या करता है कि एग लेइंग करता है। क्या कर रहा है, एग लेइंग। कितनी एग लेइंग कर दिया उसने कि एग लेइंग कर दी पंद्रह सौ अंडे, पंद्रह सौ अंडे एग लेइंग कर दिया। उसके बाद वो हैचिंग होंगे, मतलब वो बाहर निकलेगा। हैचिंग होने में दो से तीन दिन का टाइम ले लिया उसने। फिर लार्वा बन गया, लार्वा पांच बार मोल्टिंग कर दिया या छः बार स्टेज हो गई उसकी, छः स्टेज हो गई। उसने टाइम लिया पंद्रह से तेईस दिन का कि पंद्रह से तेईस दिन के अंदर उसमें क्या हो गए, लार्वल टाइम हो गया उसका। आफ्टर that वो प्यूपा बन गया, प्यूपा नौ से दस महीने तक जैसा है वैसा का वैसा पड़ा रहेगा, हमें किसी प्रकार का कोई नुकसान नहीं पहुंचा रहा। तो नौ से दस महीने तक प्यूपा कहाँ पे है, सोइल के अंदर है। कितने नीचे गया, तेईस सेंटीमीटर नीचे। किसके अंदर रह रहा है, अर्थन कोकून के अंदर। अर्थन कोकून किसके बनाया, खुद के बालों से मिट्टी को मिलाकर अर्थन कोकून बना लिया, वहां रह गया। ठीक है, प्यूपा क्या है, एक रेस्टिंग स्टेज है। उसके बाद क्या किया उसने कि प्यूपा एडल्ट के अंदर चेंज हुआ, तो प्यूपा एडल्ट में बन गया। कब बना, जब बारिश आई, ऑनसेट ऑफ the monsoon. यदि टाइम की बात करें तो लगभग मिड जून से लेकर मिड सितंबर तक वो क्या होता है कि मतलब ऑनसेट ऑफ होता रहता है, ऑनसेट ऑफ मानसून है। तो उस टाइम में अगर अर्ली मानसून है या लेट मानसून है तो उस उस टाइम से उस मतलब मानसून को देख के उसके बेसिस पे वो क्या करता है कि एडल्ट के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। आफ्टर एडल्ट है तो एडल्ट का मेल है फीमेल है, दोनों मैटिंग करेंगे, मैटिंग करने के बाद एग लेंगे स्टार्ट कर देंगे, फिर वापस वही पंद्रह सौ। तो ये एक अपनी छोटी सी प्रोसेस हो गई। एक साल में ओनली एक ही जनरेशन पूरी करता है, टोटल लाइफ साइकिल है तो एक से डेढ़ महीने के अंदर खुद की लाइफ साइकिल कंप्लीट कर लेता है, बाकी दस महीने तो कहाँ रहता है, सोइल के अंदर। That's it. ये रेड हैरी कैटरपिलर की लाइफ साइकिल कंप्लीट हुई। इसमें से यदि कोई एक भी क्वेश्चन आता है तो I think मुझे नहीं लगता कि आप लोगों का गलत होगा। डायरेक्ट डायग्राम बना के याद करें, माइंड में सोचें कि पहले क्या था, उसके बाद कितने दिन लिया, फिर क्या लिया, फिर क्या लिया, क्योंकि रट कितना भी लेना याद नहीं होगा, क्योंकि ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। क्योंकि Entomology एक चीज़ ऐसी है कि आप कितना ही रट लो, फिर एक बार अगर दिमाग में आपको कंसेप्ट या फिर उस चीज़ का डायग्राम समझ में आ गया तो it means आपको हमेशा लाइफ टाइम याद रहेगा, अदरवाइज फिर तो प्रॉब्लम है ही है भाई। कहते हैं ना कि वो बहुत से बच्चों के मैसेज आते हैं कि सर Entomology समझ में नहीं आती, तो मैं एक चीज़ मानता हूँ, या तो आपको Entomology से मतलब याद करना ना, तो या तो Entomology से प्यार कर लो या फिर Entomology वालों से कर लो। It means अपन किसी भी चीज़ की तरफ अट्रैक्शन दिखाएंगे ना तभी तो वो चीज़ अपने समझ में आएगी, अदरवाइज यदि दिमाग में सेट है कि नहीं आती तो फिर चाहे कोई दुनिया की ताकत आ जाए वो अपने को याद भी नहीं करवा सकती। अब मैं बात करता हूँ इसके नेचर ऑफ डैमेज की। नेचर ऑफ डैमेज मतलब नेचर ऑफ डैमेज क्या है इसका, कि ये कैसे डैमेज करता है, इसका नेचर क्या है पर्टिकुलरली। अगर मैं इसके नेचर की बात करता हूँ मतलब कैसे कैसे डैमेज करेगा, मैं डायरेक्ट आपको एक बात समझाता हूँ, उसके बाद मैं यहाँ रिटर्न का काम करूंगा। तो समझाने की बात यह है कि लार्वी होती है सबसे पहले, कौन सी स्टेज है, डैमेजिंग स्टेज। ये ये क्वेश्चन भी आप देख लेना इसका, डायरेक्ट यही पूछता है कि डैमेजिंग स्टेज कौन सी है। मतलब जिन चीज़ों को मैं अगर स्टार्ट कर दूँ थोड़ा सा आप उन पर फोकस रखा करो, या तो रीड डाउन करो या स्क्रीनशॉट ले लो जैसा आपको अच्छा लगे। बट मतलब ये डैमेजिंग स्टेज ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछते हैं, इसमें से ऐसे कोई घुमा फिरा के नहीं आएगा कि वो क्या चीज़ है, डायरेक्ट आएगा damaging stage of red hairy caterpillar. तो आपको याद रहे क्या नुकसान कौन पहुंचा रहा है हमें, लार्वा। लार्वा और लार्वी के अंदर क्या चीज़ है, कातरे का लार्वा, फसल का बरवा, पता नहीं बेटा क्या कह रहे हो, पर मतलब कातरे का लार्वा फसल का बड़ुआ हो सकता है, बड़ुआ उड़ुआ भी मेरे को पता नहीं क्या चीज़ है। देखो लार्वा और लार्वी क्या चीज़ है, मतलब लार्वा एक सिंगुलर वर्ड है, लार्वी उसकी प्लूरल हो गई, डैमेजिंग स्टेज हो गई लार्वी। लार्वी ही नुकसान पहुंचाती है अपने कि मेजर क्रॉप्स की। इसके यदि होस्ट की बात करूँ तो मैं होस्ट भी बता दूं आप लोगों को कि इसके होस्ट क्या क्या हैं। All the kharif crops, all kharif crops. और खरीफ क्रॉप्स में भी यदि मैं सबसे प्रीफर क्रॉप पूछूं इसके लिए कि सबसे बेस्ट कौन सी है, किसको, फसल का बारवा। हाँ हो सकता है, बिल्कुल आपने पढ़ा होगा कि फसल का बारवा। तो खरीफ क्रॉप्स में सबसे जो बेस्ट है इसके लिए है काउपी, याद रहना क्या है, काउपी। तो अभी मैं आगे बताऊंगा कि काउपी है तो मतलब काउपी का हम क्या यूज कर सकते हैं। जय राजधानी सर, जय राजधानी। अच्छा कस फसल का बारवा, हाँ बारवा, ये बिल्कुल बेटा वो बारवा हो गया, अब क्या कर सकते हैं उसका, वो सलट गई तो सलट गई, बैठ लेना फिर कीर्तन के अंदर सारी जमेंगे, फिर नुक्ता कर लेना। आजकल वैसे बंद हो गए, नुक्ता मत करना भाई। अभी मैं ऑनलाइन ओके और आप लोगों के सामने नुक्ते की बात करूँ, कहीं पता चले शाम को मेरे को पुलिस वाले ले गए, ऐसा नहीं करते। देख इसके लिए खरीफ क्रॉप्स हैं सबसे बेस्ट। खरीफ क्रॉप की बात करूँ तो सोरगम हो गई, बाजरा हो गई, ग्राउंडनट हो गई, इसके अलावा अगर और बात करें तो काउपी हो गई एंड ग्राउंडनट। तो ये इसकी क्या है मेजर मेजर खरीफ क्रॉप्स हैं। आफ्टर that क्या चीज़ है, मतलब सबसे प्रीफर करता है ना यो, तो अगर हम पाँच सौ अपने अगर सारी की सारी लगी हुई है तो उनमें से जो प्रीफर करेगा किसको करेगा, ये काउपी को। तो याद रहे कि मतलब जो प्रीफर या होस्ट है सबसे बेस्ट कौन सा है, काउपी। अब इसके बाद मतलब जो लार्वा होता है, ये लार्वा क्या करेगा, पहले तो वोरेशियस फीडिंग करेगा। मतलब वोरेशियस फीडिंग कैसे करेगा, जो लार्वा होता है ना वो पत्ती की निचली सतह पे जाएगा, वो अंडे देता है ना, वो अंडे भी कहाँ दे रही है, पतली की पत्ती की निचली सतह पे। जो एग वो फीमेल है इसकी, वो फीमेल अंडे पत्ते की पत्ते की निचली सतह पे दे रही है कि लोअर साइड की तरफ क्या कर रही है, अंडे दे दिया, अंडे अंडे पंद्रह सौ दिया था और क्लस्टर के अंदर देती है। वो वो चीज़ भी याद रखना, क्लस्टर का मतलब ऐसे झुंड झुंड होंगे, मतलब ये अपनी पूरी पत्ती है तो इस पत्ती की निचली सतह पे ऐसे पाँच छह झुंड मिलेंगे अपने को, छोटे छोटे, एक झुंड के अंदर 200 300 400 होंगे। वैसे ज़्यादातर बेसिकली बात की जाती है ना तो लोगों का मानना यह है, ऑब्जर्व किया कि लगभग दो या तीन ही क्लस्टर मिलते हैं और एक क्लस्टर के अंदर अराउंड 700 से 800 अंडे होते हैं।
मतलब ये प्रैक्टिकली बात जो बता रहा हूँ मैं वो चीज़ है। बाकी थ्योरेटिकल तो लोगों का मानना है कि मतलब फाइव क्लस्टर्स होते हैं अराउंड, बट प्रैक्टिकली लोगों का मानना ये है, जैसा भी मैंने भी देखा एक बार कि मतलब दो से तीन क्लस्टर होती है इसके अंदर। कितनी? दो से तीन क्लस्टर, झुंड होते हैं ना क्लस्टर, वो चीज़ है। तो दो से तीन झुंड होंगे छोटे छोटे, जिनमें सात सौ से आठ सौ अंडे होंगे, तो टोटल कितने हो जाएंगे? पंद्रह सौ। यदि दो फीमेल ने एक के ऊपर दिया है, एक प्लांट के ऊपर, तो वहाँ पे तीन हज़ार अंडे हो जाएंगे, तो तीन क्लस्टर चार क्लस्टर हो जाएंगे अगर सात सात सौ के होंगे तो। ये सिंपल थिंग है। तो पत्ते की निचली सतह पे दे रही है तो वो लार्वी पत्ते की निचली सतह पे निकलेगी, नीचे से उसको क्या कर देगी, खुरदरा बना देगी, स्क्रैप कर देती है, मतलब नीचे से खाएगी, पत्ते की निचली सतह को खाएगी, जिससे वो स्क्रैपिंग हो जाती है। तो याद रहे कि लोअर साइड जो लीव्स की है वो स्क्रैपिंग किसकी वजह से होती है, एक तो रेड हेयरी कैटरपिलर की वजह से, और इसके अलावा इसका जैसा एक और बताता हूँ मैं, जो टोबैको कैटरपिलर होता है स्पोडोप्टेरा ल्यूटेरा, वो भी ऐसे ही करता है कि वो भी पत्ते की निचली सतह को स्क्रैप कर देता है। ओनली दो ही इंसेक्ट है जो लीव्स की लोअर सरफेस को स्क्रैप कर देता है। तो रेड हेड हेयरी कैटरपिलर का जो अर्लियर स्टेज की बात होती है ना, वो जो नई वाली पत्तियां होती हैं उनके पत्ते की निचली सतह को स्क्रैप करता है। उसके बाद में जैसे जैसे इनकी पॉपुलेशन बढ़ती है तो ऐसे लगता है कि अपने फील्ड को कोई ना कोई जानवर चर गया, मतलब जैसे आप रेवड़ निकाल दिया खेत में से तो वो खा गया ना सब, पता नहीं लग रहा है, ऐसे लग रहा है कि कहीं से खाया, कहीं से छोड़ दिया, कहीं से खाया। तो मतलब जैसे फील्ड को कोई जानवर कैटल ग्रेज कर गया तो कैटल ग्रेजिंग बोलते हैं, तो कैटल जैसे ग्रेज कर गया हो ऐसे लगता है। तो ये दो सिम्टम्स हैं इसके नेचर ऑफ डैमेज के। एक तो स्क्रैप कर देता है, कहाँ को, किस चीज़ को कर रहा है, lower side of the leaf, कि पत्ती की निचली सतह को स्क्रैप कर दिया। दूसरा क्या है कि वो कैटल फीडिंग के जैसे लगता है अपने को, जैसा कैटल ने फीड कर दिया हो, जो कैटल फीड या फिर ग्रेजिंग, जो ग्रेजिंग बोलते हैं ना हमको कि किसी भी चीज़ को चर जाना, तो वो ग्रेजिंग के जैसे लगता है कि जैसे कोई जानवर चर के गया हो, ऐसे लगता है। तो ये दो इसके most important nature of damage हैं कि एक तो स्क्रैपिंग कर देगा शुरू के अर्लियर स्टेज में करता है, जब बाद में बहुत ज़्यादा हो जाती है तो क्या करता है वो कैटल के जैसे ग्रेजिंग करता है। और फिर भी यदि इंटेंसिव या सीवियर डैमेज हो जाए, मतलब कि जैसे इसको एनवायरनमेंट चाहिए, जैसी जैसी इनको टेम्परेचर चाहिए वैसा मिल जाता है, तो फील्ड को रिसोन भी करना पड़ सकता है हमें, मतलब जितनी भी है उसको कंप्लीटली फील्ड वो खा जाएगा, कुछ भी नहीं छोड़ेगा वहाँ। तो ऐसी कंडीशन हो जाएगी, हमें दोबारा से सोइंग करनी पड़ेगी, मतलब फील्ड रिसोइंग की प्रॉब्लम भी हो जाती है यदि किस कंडीशन में या सीवियर कंडीशन में हो जाता है, मतलब बहुत ज़्यादा अटैक हो रहा है, बहुत ज़्यादा अटैक हो रहा है ना, तो क्या हो जाएगा उससे फील्ड रिसोन, तो फील्ड को रिसोन करना पड़ सकता है, दोबारा से हमें खेती करनी पड़ सकती है, मतलब दोबारा से हमें बुआई करनी पड़ सकती है हमारी क्रॉप की। ये इसके नेचर ऑफ डैमेज की बात हो गई। ये nature of damage I think आप लोगों की समझ में आ गया होगा, ये नहीं आया तो मैं फिर से बताता हूँ। ओनली इंपॉर्टेंट थिंग्स याद रखनी है आपको। स्क्रैप करता है, कैटल फीडिंग के जैसी लगती है और ज़्यादा हो जाती है तो फील्ड को रिसोन करना पड़ता है, अदरवाइज कोई नेचर ऑफ डैमेज नहीं इसका, इतना सा नेचर ऑफ डैमेज है। अब बात करते हैं इसके लास्ट टॉपिक की, जो मैनेजमेंट की बात करते हैं कि मैनेजमेंट कैसे कैसे कर सकते हैं। This is most important क्योंकि मैनेजमेंट में से क्वेश्चन आते हैं। इवन मैनेजमेंट में आईपीएम के मेथड बताऊंगा। आईपीएम क्या चीज़ होती है ना कि मतलब इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट, जिसमें हम जितने भी मेथड हैं सारे को सबको एक सिस्टमेटिक मैनर के अंदर लेकर फिर मतलब सीरीज वाइज, सीरीज वाइज का मतलब कि सिस्टमेटिक में पहले कल्चरल लेंगे, फिर फिजिकल लेंगे, मैकेनिकल लेंगे, उसके बाद कौन कौन सा मेथड लेंगे। चलो मैं एक चीज़ और बताता हूँ, आप लोगों से पूछ लेता हूँ कि मैंने लिखा एक तो हैंड पिकिंग, एक तो हैंड पिकिंग लिख दिया मैंने और दूसरा लिख दिया लाइट ट्रैप। तो इनमें से हैंड पिकिंग और लाइट ट्रैप में मैं यहाँ ऑप्शन लिखता हूँ, एक है फिजिकल मेथड और एक है मैकेनिकल मेथड। एक क्या है? Mechanical method. और ये क्वेश्चन अभी मैं बाद में बताऊंगा कि क्या था, आप दोनों मेरे से चूज करके बताएं कि हैंड पिकिंग तो कौन सा है और लाइट पिकिंग मतलब लाइट ट्रैप वाला कौन सा है। तो आप लोग मेरे को कमेंट करके बताएं कि हैंड पिकिंग वाला तो कौन सा मेथड है और लाइट ट्रैप वाला कौन सा मेथड है। बच्चों के आंसर है मैकेनिकल बोथ, रामराज प्रजापत। फर्स्ट वाला फिजिकल मेथड, फर्स्ट वाला क्या भाई, ऐसे नाम लिख के बता, हैंड पिकिंग बता रहे हो क्या फर्स्ट वाला? अच्छा, सुनील शर्मा दो, ये क्या चीज़ है? मैकेनिकल, मैकेनिकल मतलब बेटा नाम लिख के बताओ मेरे को, क्या बताया आप दो लिख रहे हो, मैकेनिकल लिख रहे हो, मैं समझ नहीं रहा क्या चीज़ बता रहे हो। हैंड पिकिंग तो कौन सा है? अच्छा दोनों के दोनों मैकेनिकल है, ये चीज़ बताना चाह रहे हो क्या कि लाइट पिकिंग भी मैकेनिकल है और हैंड पिकिंग वो लाइट ट्रैप भी मैकेनिकल है और हैंड पिकिंग भी मैकेनिकल है, ये चीज़ बता रहे हो। Physical hand picking, light trap mechanical, Suman Meena Rajdhani, light trap mechanical, light trap mechanical. अब मैं आप लोगों के, चलो ठीक है आप लोगों ने बता दिया जो ठीक, अब मैं बताता हूं। देखो ये क्वेश्चन इस बार 2000 बीएससी के बीएस बीस में एमएससी के एंट्रेंस में आया था, मतलब अपने राजस्थान पीजी का जो एग्जाम लगता है ना, तो बच्चे बीएससी कर लेते हैं उनके बाद एंट्रेंस लगता है, उसके अंदर आया था। अब देखो मैं समझाता हूं आप लोगों को, आज जो बता दिया वो हमेशा के लिए माइंड में रखना। मतलब बहुत से लोगों का ये मानना होता है कि फिजिकल का मतलब मेरी यदि आपसे लड़ाई हो गई, गुस्सा मुक्की हो गई, आपने कुछ बोल दिया, मैंने मार दिया दो तीन कान के नीचे खींच के, वो हम लोग क्या मानते हैं उसको कि हम दोनों फिजिकल हो गए, ऐसे बोलते हैं ना कि वो वहाँ दो बच्चे थे उनके बीच झगड़ा हो गया, वो फिजिकल हो गए, मतलब उन्होंने मारपीट कर ली, तो उस चीज़ को हम फिजिकल बोलते हैं। बट यहाँ वो रूल फॉलो मत करना। बहुत से टीचरों ने उल्टा बताते हैं कि ये चीज़ क्या है, फिजिकल क्या चीज़ है। देखो मैं बताऊँ, फिजिकल हम उसको मानते हैं जिसमें एनवायरमेंट के जितने भी फैक्टर्स हैं उनकी हेल्प लेते हैं, एनवायरमेंट के जितने भी हेल्प वो हैं फैक्टर उनकी हेल्प ले रहे हैं। तो एनवायरमेंटल के फैक्टर कौन से हो गए कि जैसे मैं बात करूँ टेम्परेचर, इसके अलावा बात करूं ह्यूमिडिटी, इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो हमारी क्या हो सकती है एयर, रेनफॉल। तो ये एनवायरमेंटल के फैक्टर्स हैं। क्या है भाई? एनवायरमेंटल के फैक्टर। बाकी लोगों का क्या मानना होता है, Sunil Sharma I love you sir, अरे बड़ा प्रेम आ रहा है, इतनी मोहब्बत मत दर्शा वरना मेरा दिल मचल मचल जाएगा। सोलर रेडिएशन, देखो फिजिकल के अंदर क्या है कि टेम्परेचर क्या है, ह्यूमिडिटी है, एयर है, तो इन चीज़ों को हम फिजिकल के अंदर इंक्लूड करते हैं कि क्या चीज़ हो गई ये फिजिकल वाली, जिनमें एनवायरमेंटल के फैक्टर्स की हम हेल्प करते हैं, मतलब हेल्प लेते हैं उनकी, वो फिजिकल के अंदर आते हैं। अब देखो मैं यहाँ समझा रहा हूँ कि बहुत से बच्चों क्या बताते हैं कि हैंड पिकिंग हाथ से कर रहे हैं तो फिजिकल हो गया, ऐसा नहीं है बेटा, वो मैकेनिकल है। मैकेनिकल हम किसको बोलते हैं? मैकेनिकल उसको बोलते हैं जिसके अंदर ह्यूमन पावर की रिक्वायरमेंट होती है। मतलब कोई भी चीज़ काम करने के लिए हमें ह्यूमन पावर की रिक्वायरमेंट होगी, ह्यूमन की रिक्वायरमेंट है, लेबर की रिक्वायरमेंट है। हैंड पिकिंग है, आपको मैं बोलूंगा कि जाओ तीन इंसेक्ट पढ़ लो, तीन इंसेक्ट पकड़ के लाओ, तो तीन इंसेक्ट पकड़ के लाओ, उसका मतलब क्या है कि आप जाओगे पकड़ के लाओगे, आपकी ह्यूमन पावर की रिक्वायरमेंट होगी। मैंने आपको कहा, आपके मतलब आपने फिजिकली जाके पकड़ा उनको और लेके आए, वो क्या मतलब ह्यूमन पावर की रिक्वायरमेंट होती है ना, वो मैकेनिकल में आते हैं। तो हैंड पिक एंड जो ये हैंड पिकिंग है ये किस में आएगा? मैकेनिकल में। ये क्वेश्चन आया था इस बार के 2020 के पीजी के एग्जाम में, बहुत से बच्चों को पता होगा ऑलरेडी। ओके, तो ये हैंड पिकिंग किसका हो गया? मैकेनिकल। जबकि लाइट ट्रैप में एक्चुअली क्या चीज़ है कि लाइट ट्रैप एक एनवायरमेंट को क्रिएट कर रही है। लाइट ट्रैप खुद थोड़ी बुलाता है उसको कि मेरी तरफ आ, क्या चीज़ उसके पास लाइट है तो लाइट चेंज हो रही है, मतलब वहाँ की लाइट चेंज हो रही है, इसने एनवायरमेंटल फैक्टर को भी क्या कर दिया, मैनिपुलेट कर दिया, उसमें चेंजिंग कर दी, इसलिए लाइट ट्रैप किसका एग्जाम्पल होगा? फिजिकल का। सिंपल। लाइट ट्रैप आ जाए या फिर जो फिरोमोन ट्रैप आ जाए वो भी फिजिकल के अंदर ही आता है। याद रहे कि फिरोमोन फिरोमोन में भी क्या आता है कि फिरोमोन्स निकलते हैं, तो फिरोमोन निकलते हैं तो फिरोमोन क्या होते हैं कि जो मेल निकालता है और फीमेल वो उसकी तरफ, वो सॉरी फीमेल निकालती है और मेल अट्रैक्ट होते हैं। ऐसा होता है ना जनरल लाइफ में भी कि वैसे भी लड़के ज़्यादा अट्रैक्ट होते हैं, तो फीमेल क्या करती है, फिरोमोन सिक्रेट करती है, उधर मेल अट्रैक्ट होता है। ऐसा वो किसके अंदर होता है, फिजिकल का, मतलब वो एनवायरनमेंट को चेंज कर दिया उन्होंने, एनवायरनमेंट के अंदर मैनिपुलेशन कर दिया, तो वो फिजिकल के अंदर मेथड आएगा। That simple, इतना सा याद रखना। ये मैं चीज थोड़ा सा एक्स्ट्रा बता दिया अपने टॉपिक सेट के, ये अपने काम की नहीं थी। अब मैं बात करता हूँ कि ये इसके मैनेजमेंट की बात फटाफट। तो मैनेजमेंट की अगर मैं बात करता हूँ तो सबसे पहले है कि ऑनसेट ऑफ मानसून की, जब मान सर लाइट ट्रैप तो मैकेनिकल में आता है ना, एक्चुअली बेटा मैकेनिकल में नहीं आता। लाइट ट्रैप को किसके अंदर, फिजिकल के अंदर माना जाता है, बट यदि फिजिकल ऑप्शन नहीं मिलता तो आप मैकेनिकल कर सकते हैं, फिजिकल ऑप्शन नहीं मिलता तो मैकेनिकल कर सकते हैं, अदरवाइज आंसर क्या रहेगा, फिजिकल, सिंपल। ओके, तो मैनेजमेंट की बात करता हूं मैं। मैनेजमेंट में आपको क्या चीज यूज करनी है, लाइट ट्रैप। लाइट ट्रैप कब करोगे कि जब बारिश हो जाएगी, ऑनसेट ऑफ the monsoon हो जाएगा, नाइट के अंदर आप लाइट ट्रैप रख दो, इंसेक्ट अट्रैक्ट हो जाएंगे। देन उसके अलावा आप यूज करोगे फेरोमोन ट्रैप। फेरोमोन ट्रैप क्या है कि कोई भी फीमेल ले लेंगे अपन रेड हेरी कैटरपिलर की, और रेड हेरी कैटरपिलर की में से क्या करेंगे कि उसमें से निकाल लेंगे उसके फेरोमोन्स को, फेरोमोन एक्सट्रैक्ट करके उसके वो फेरोमोन ट्रैप में लगाएंगे। ल्यूर होता है, क्या चीज़ होती है, ल्यूर, तो ल्यूर के अंदर लगाएंगे, वो मेल को अट्रैक्ट करेगा, वो फेरोमोन ट्रैप का होता है। सीकर से वाचिंग, धन्यवाद ओम प्रकाश मेला जी, आप सीकर से देख रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, सीकर से लाइव ले रहे हो तो। अब फिर दूसरी चीज, ये लाइट ट्रैप हो गई और फेरोमोन ट्रैप हो गई। इसके अलावा हम क्या क्या यूज करेंगे कि डायरेक्ट हैंड पिकिंग करेंगे। क्या करेंगे, हैंड पिकिंग।
हैंड पिकिंग करके उनको फिर कैरोसिन के मतलब जो कैरोसिन का जितना वाटर था कि वाटर के अंदर कैरोसिन मिलाया और उसको फिर रख देते हैं, तो हैंड पिकिंग करके उसके अंदर डाल देते हैं, तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाते हैं वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। देन जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स है आईपीएम की वो है इसका, और वो यही क्वेश्चन पूछा जाता है इसके मैनेजमेंट में सबसे ज़्यादा, वो है ट्रेंचिंग। क्या चीज़ होती है ट्रेंचिंग? मतलब ट्रेंच हम बनाएंगे, ट्रेंच से रिलेटेड है। देशराज बाजिया रिंगस से, तो सीकर वालों की मेहरबानी हो रही है, कोई बात नहीं भाई, सिंगर रिंगस हो और चाहे सीकर हो, मेहरबानी बने रही बस आपकी। ट्रेंचिंग क्या चीज़ है, मतलब ट्रेंचिंग सबसे ज़्यादा यूज आता है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी यही है मैनेजमेंट में। एक बार आप थोड़ा सा गौर करके सुने कि ट्रेंचिंग क्या है। हमारा फील्ड है सपोज that ये, तो इस फील्ड के मैंने चारों तरफ ये ट्रेंच बना दी। क्या बना दी? ट्रेंच। इस ट्रेंच की साइज क्या होगी? वन बाई वन, मतलब one by one by one क्या इसकी ट्रेंच की साइज फील्ड के चारों तरफ बना दी मैंने। अब ये क्यों बनाते हैं, बहुत से बच्चों का आंसर ये होगा कि ये बनाने का रीजन ये तो है कि जो इसका लार्वा होता है ना वो एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, मतलब वो मार्च में चलता है। मार्च किसको बोलते हैं अपन, कि एक बड़ा सा ग्रुप बन जाता है जो बैंड से बनते हैं, तो एक बैंड बना लेगा, मतलब बड़ा सा ग्रुप बन लेगा, फिर वो एक जगह से दूसरी जगह जाएगा, एक जगह से, हाँ पानी भर देते हैं, बिल्कुल वेरी गुड सुजीत चौरसिया जी ने बताया कि इसके अंदर पानी भर देते हैं, और पानी के भरने के साथ साथ इसके अंदर और क्या चीज़ करते हैं कि इंसेक्टिसाइड भी मिक्सअप करते हैं। क्या चीज़ करते हैं? इंसेक्टिसाइड मिक्सअप। तो ये ट्रेंच बना दी मैंने फील्ड के चारों तरफ, इसका जो लार्वा है वो बैंड बना के एक जगह से दूसरी जगह जाता है, तो इसकी तरफ चारों तरफ ट्रेंच बना दी। ट्रेंच के अंदर आप पानी भर दो, इस पानी और इस पानी के अंदर आप मेलाथियान फाइव परसेंट, क्या चीज़ है कि मेलाथियान जो इंसेक्टिसाइड है वो फाइव परसेंट या फिर क्विनालफोस वन पॉइंट फाइव परसेंट, क्या चीज़ दूसरा क्या है क्विनालफोस, क्विनालफोस वन पॉइंट फाइव परसेंट, मतलब इस कंसंट्रेशन क्या आते हैं कि मेलाथियान जो इंसेक्टिसाइड है वो फाइव परसेंट कंसंट्रेशन में आएगा, गिर जाता है इसमें, बिल्कुल इसके अंदर गिर जाता है। सही बात है कि जो मेलाथियान है और क्विनालफोस, तो मेलाथियान फाइव परसेंट, क्विनालफोस डेढ़ परसेंट जो इंसेक्टिसाइड है ये लेके आप उसके अंदर उस पानी में मिला दो, जैसे ही जाएगा इसके अंदर गिरेगा, इंसेक्टिसाइड है तो क्या करेगा ये मेलाथियान एक्चुअली क्या किसका काम करता है, एक कॉन्टैक्ट के कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड के रूप में भी करता है। तो कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड के रूप में कैसे काम करेगा कि जैसे बॉडी के टच में आता है तो वो डर्मल इफेक्ट करता है। डर्मल इफेक्ट क्या चीज़ होती है कि कोई इंसेक्टिसाइड है यदि मैं मेरी बॉडी के ऊपर रखूंगा तो ये वो यहीं से मतलब एंट्री करेगा डायरेक्ट, तो अगर स्किन से ही एंट्री कर रहा है तो वो क्या चीज़ है, डर्मल इफेक्ट बोलते हैं उसको। तो ये मेलाथियान क्या करता है, डर्मल इफेक्ट शो करता है। For locust, red hairy caterpillar, black headed caterpillar etcetera use. बिल्कुल ये ट्रेंच मेथड है जो रेड हेरी कैटरपिलर लोकस्ट में भी करते हैं, वो भी जब लोकस्ट पढ़ाएंगे तो उसके अंदर भी बताएंगे आपको, बिल्कुल सही बात है। वाटर प्लस इंसेक्टिसाइड जिसमें मेलाथियान फाइव परसेंट और क्विनालफोस वन पॉइंट फाइव परसेंट।
ये मिक्सअप कर दो, ये सबसे बेस्ट मैनेजमेंट है। यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसके मैनेजमेंट के लिए आप ट्रेंचिंग करते हो, वहाँ आपको ऑप्शन मिलेंगे कि रेड हैरी कैटरपिलर मिलता है तो आपका आंसर सही है, ब्लैक हैरी कैटरपिलर मिलता है, मतलब ये भाई बहन है सारे के सारे कि रेड हैरी कैटरपिलर है, बिहार हैरी कैटरपिलर है और ब्लैक हेडेड कैटरपिलर है, तो ये एक दूसरे से इक्वल या रिलेटेड। इनके अलावा लोकस्ट होती है ना अपनी जो टिड्डी, उसके लिए भी करते हैं ट्रेंच मेथड। तो अभी आप इसमें याद रखना कि black headed red hairy caterpillar या ब्लैक हेडेड कैटरपिलर के मैनेजमेंट के लिए हम ट्रेंचिंग करते हैं हमारे फील्ड के चारों तरफ। इसके अलावा एक होता है कि जो पॉइजन बेट बोलते हैं उसको, क्या चीज़ है पॉइजन बेट। तो पॉइजन बेट क्या चीज़ है कि पॉइजन बेट हम किसको बोलते हैं कि ऐसा भोजन, ऐसी चीज़ हम आर्टिफिशियली तैयार करते हैं जिससे वो खाए तो मर जाए। पॉइजन बेट होता है ना कि बच्चों के अंदर वो खाने में वो था कि जहर था, उससे पॉइजन था कि पॉइजन की वजह से इन्फेक्शन हो गया, तो वो पॉइजन बेट हम आर्टिफिशियली भी तैयार करते हैं। आर्टिफिशियली कैसे करते हैं कि हम राइस का जो ब्रान होता है, तो राइस का जो भूसा, तो राइस का भूसा ले लेंगे कितना, टेन के जी, और इसके साथ जो गुड़ अपना जैगरी, तो जैगरी वन के जी, मतलब गुड़ ले लेंगे कितना वन के जी, राइस ब्रान ले लेंगे टेन के जी, इसके साथ क्विनालफोस जो इंसेक्टिसाइड अपना वो ट्वेंटी फाइव इसी में, वो मतलब वो अलग अलग फॉर्मुलेशन में आता है। वहाँ तो जो वन पॉइंट फाइव परसेंट था वो तो डस्ट के अंदर आता है, क्या किस में आता है, डस्ट में। और यहाँ जो मैं ले रहा हूँ क्विनालफोस वो आता है वो इमल्सीफाइड कंसंट्रेट इसी, मतलब वो थोड़ा लिक्विड फॉर्म में ऐसे आता है। तो क्विनालफोस ले लेंगे, कितना लेंगे वो वन लीटर, और उसके साथ वाटर के अंदर मिक्स करके उसको, और फिर मतलब उसके क्या बना देंगे, लड्डू जैसी स्ट्रक्चर होते हैं जो लड्डू बना देंगे छोटे छोटे, वो रख देंगे। यदि जैसे रेड कैटरपिलर का लार्वा उसको फीड करेगा तो ऑटोमेटिकली उसकी बॉडी के अंदर क्या हो जाएगा, बॉडी के अंदर एंट्री कर जाएगा, और बॉडी के अंदर एंट्री करेगा तो इन्फेक्शन तो करना ही है। जबरदस्त बॉस जी नमस्ते, नमस्कार जी। तो देखो ये राइस ब्रान ने टेन के जी ले लिया, जैगरी मैंने वन के जी ले लिया, उसके अलावा क्या ले लिया क्विनालफोस, और क्विनालफोस कितना लिया ट्वेंटी फाइव ईसी के अंदर वन के जी, और इसके साथ हमने इन सबको किसके अंदर मिक्सअप कर लिया, वाटर के अंदर। ये क्या बन गया हमारा पॉइजन बेट, क्या बन गया ये पॉइजन बेट। तो इस पॉइजन बेट से हम क्या कर लेंगे, इंसेक्ट का मैनेजमेंट इजी वे के अंदर कर लेंगे। इन इस पॉइजन बेट से क्या कर देंगे कि इंसेक्ट का मैनेजमेंट इजी वे में हो जाएगा। Then जो लास्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स है, एक तो इसकी स्पीसीज अनदर वन स्पीसीज है, और एक इसके अंदर ईटीएल लेवल होता है। ईटीएल लेवल क्या होता है वो समझा देता हूँ एक बार, जब अपन पढ़ाएंगे आईपीएम तो उसके अंदर मैं अगेन बताऊंगा। अभी एक बार आप थोड़ा सा समझ लें कि ईटीएल क्या होता है। मीन्स ये एक ऐसा लेवल है, ये एक ऐसा लेवल है कि यदि इससे ऊपर पॉपुलेशन जाती है, इससे ऊपर यदि उसके इंसेक्ट के नंबर जाते हैं तो वो क्या हो जाता है कि हमारे लिए इकोनॉमिक डैमेज के सिम्टम्स बनने लग जाते हैं। मतलब क्या चीज़ है कि ये जैसे ईटीएल है, और ऊपर होता है इसके ई I L, है ना। तो इस ई टी एल के ऊपर यदि पॉपुलेशन थोड़ा भी जाना स्टार्ट कर देगी ना, तो हम क्या करेंगे कि जितने भी हमारे मेथड है ना सबको सब फॉलो करने लग जाएंगे कि ये पॉपुलेशन ऊपर नहीं जानी चाहिए, और कितनी ऊपर नहीं जानी चाहिए, ये इस ई I L को तो बिल्कुल भी क्रॉस नहीं करनी चाहिए। It means ये मान लो ये इसने क्रॉस कर दिया तो ये अपने को इकोनॉमिक डैमेज मतलब आर्थिक नुकसान करना स्टार्ट कर देती है, ठीक है, आर्थिक नुकसान करना स्टार्ट कर देती है। क्विनालफॉस का लोकल नेम क्या है? क्विनालफॉस का लोकल नेम मतलब क्या चीज पूछना चाह रहे हैं आप? जो ई I L क्या चीज़ है, मतलब यहाँ से यदि इसके ऊपर पॉपुलेशन चली जाती है ना तो वो क्या हो जाती है कि बिल्कुल अपने को आर्थिक इकोनॉमिक डैमेज करना स्टार्ट कर देती है। कौन सी? ई I L के ऊपर। ई टी एल पे हम क्या करते हैं, जितने भी मैनेजमेंट है सबके सब यूज कर लेने लग जाते हैं। तो ई टी एल को यदि मैं बनाऊं बताना चाहूँ तो क्या चीज़ है कि control measure should be applied at E T L level, control measure should be applied at E T L level. तो ई टी एल पे जितने मेथड हैं सारे के सारे फॉलो करेंगे, तो मतलब ये फिक्स होती है। इसके एट एग हैं, इसका ई टी एल लेवल है पर हंड्रेड मीटर स्क्वायर एरिया। मतलब आप कहीं भी पूरे फील्ड में से वो क्या सेलेक्ट कर लो, hundred metre square area, सौ मीटर स्क्वायर एरिया सेलेक्ट कर लिया, उसमें से आप देखोगे यदि आपको सौ मीटर स्क्वायर में आठ अंडे मिल जाते हैं, कितने कि आठ अंडे मिल जाते हैं, तो वहाँ क्या चीज़ है, मतलब आठ अंडे नहीं, मतलब वो मासेज के अंदर जो क्लस्टर है, तो यदि आठ अंडों का जो आपको मास या क्लस्टर मिल जाते हैं तो वो क्या है, उसके लिए ई टी एल लेवल है, सिंपल that. तो आ-, आप लोग ऐसे मान लो कि सौ मीटर के एरिया डिसाइड कर लिया, उसमें हमने सभी जितने भी प्लांट थे उनकी लीव्स के नीचे देखा कि आपको कितने टोटल अभी फाइव ही मिले हैं, तो इसमें मतलब आपका ई टी एल लेवल अभी नहीं आया है। यदि आठ एग मासेज मिल जाते हैं आपको तो वहाँ क्या होगा, वो ई टी एल लेवल है, आपको वहाँ जो इंसेक्टिसाइड है वो अप्लाई करना ही पड़ेगा आपको ई टी एल लेवल पे। Then इसके जो अनदर एक स्पीसीज है वो है इसकी एमसेक्टा एल्बिस्ट्रिगा, एमसेक्टा एल्बिस्ट्रिगा, ओके। तो एमसेल, एमसेक्टा एल्बिस्ट्रिगा इसकी अनदर स्पीसीज है, मतलब ये थोड़ी ब्राउन कलर की होती है, इसका जो साइज होता है वो बड़ा होता है, और इसी के साथ रेड हैरी कैटरपिलर कंप्लीट होता है। यहाँ तक अगर आप लोगों को समझ में आया तो आप मुझसे थम्स अप कर दें। Then next class में मिलते हैं नए टॉपिक के साथ। ओके, thank you, जय हिंद, जय राजधानी।
agriculture में है शानदार करियर और agriculture मतलब rajdhani founda Pachkodia Jaipur Rajasthan. Agriculture में राजस्थान ही नहीं नॉर्थ इंडिया का किंग कौन, फैसला आप करें। rajdhani founda ने इस साल दी है icar में हिंदुस्तान की कैटेगरी की आठवीं रैंक और सामान्य वर्ग की साठवीं रैंक। राजस्थान JET 2020 में टॉप 10 में से 8 विद्यार्थी, टॉप 50 में 22 विद्यार्थी rajdhani founda Pachkodia के। बिना JET सीधे प्रवेश 2019 में राजस्थान की तिरसठ परसेंट सीटों पर राजधानी ने किया कब्जा। जहां 90% बच्चे कर रहे हैं बारहवीं के बाद तैयारी में एक दो साल खराब, वहीं राजधानी मचा रहे धूम। बारहवीं के साथ ही JET 2020 में 480 में से निशांत यादव ने प्राप्त किए 408 नंबर, यश शर्मा ने तीन नंबर। इस वर्ष इंस्पायर अवार्ड के रूप में मिलने वाली है दो करोड़ साठ लाख रुपए की स्कॉलरशिप। कक्षा बारह के परिणाम में सत्तानवे प्रतिशत या अधिक एक विद्यार्थी, पिचानवे प्रतिशत या अधिक तीन विद्यार्थी, चौरानवे प्रतिशत या अधिक सात विद्यार्थी, तिरानवे प्रतिशत या अधिक ग्यारह विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक चालीस विद्यार्थी, और वो भी ओवरऑल ऑप्शनल सब्जेक्ट में सौ प्रतिशत लाने वाले दो विद्यार्थी, निन्यानवे प्रतिशत या ज्यादा लाने वाले तीन विद्यार्थी, सत्तानवे प्रतिशत या अधिक लाने वाले उन्नीस विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक लाने वाले एक सौ तिरसठ विद्यार्थी। दसवीं से बारहवीं साइंस व agriculture में अजय कुमार मीणा ने की उनचालीस परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि, रिंकू यादव ने की सैंतीस परसेंट की वृद्धि, नरेश पाटीदार ने छत्तीस परसेंट की वृद्धि। प्रकृति की गोद में दस बीघा में फैला विशाल कैंपस, आधुनिक सुख सुविधा से युक्त separate girls and boys hostels. Rajdhani education group Pachkodia YouTube channel व मोबाइल ऐप पर रोजाना ऑनलाइन क्लासेस भी। ICAR, JET, BHU, agriculture supervisor, eleven twelfth class के ऑनलाइन कोर्सेज भी उपलब्ध। ग्यारहवीं बारहवीं के साथ और इसके बाद भी icar, JET, bhu की क्लासेज उपलब्ध।
RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP Pachkode Jaipur में शामिल है राजधानी साइंस धारा for preparation of NEET JEE, rajdhani founda for preparation of ICAR JET BHU, Rajdhani public senior secondary school for all academic classes, Rajdhani girls and boys hostel with modern facilities और रेजिडेंशियल ब्लॉक। साथ ही विजिट करें W W W dot Rajdhani group dot in. Helpline number nine three one four one three zero one three zero, call nine double zero one double zero one three one.